बात करें अर आ र और बी डिनिम्स लिम्टेट के बारे मां अगर बात करें कम्पनी का स्टोक पर है कम्पनी का स्टोक 33.10 पर ट्रेड़ कर रहा है आज की ट्रेडिक सेसे में 0.78% की तेजी गिरावट इसमें देखने हुँ मिली है अगर पिछले एक मेने की बात करें तो चार्सो लिकातिस पर ट्रेजी सांदा तेजी यहां पर देखने हुआ है लेकिन पिछले कुछ समय से अगर देखें तो कम्पनी की इस्टोक प्राइज है उसमें काफी ज्यादा गिरावट आपको देखने को मिली है कम्पनी के फंडामेंटल के अगर बात करेंगे 231 करोड कम्पनी का मार्केट के अपर अगर अगर 2.96 जो और कम्पनी की बुक वेल्यू यहां पर देखें तो 244 करोड का कम्पनी की जो टोटल इंकम थी वह यहां पर बढ़ती हुए नजर आई अलागे 2021 के अंदर कम होती हुए आपको नजर आई थी नेट पूफिट को गर देखें तो 2019 के बाद 2020 में कमी आपको देखने हुए लेकिन 2021 के अंदर सांदार आपको रहली नेट पूफिट में देखने हुए पिसले कुछ समय से कंपनी में आपको डाउनवर्ड देखने को मिल रहा है उसका रीजन जो बात करें तो कम्पनी के को क्वार्ट रिजल्ट को आप पान सकते हैं क्योंकि पिसले तीन क्वार्टर से जून सेप्टमबर और दिसंबर क्वार्टर की बात करें तो कम्पनी कंटिनूसली डाउनवर्ड यहां पर परफॉर्म कर रही थी जहां जून के अंदर 6 करोड का प्रॉफिट था वो सिप्ट 53 परतीसद सेख़ जम नेट पॉफिट 1.9 करोड से बढ़कर 1.1 करोड 41 परतीसद सेख़ जम नेट प्रोफिट वह में गिरावट देखने को मिली है अर्निंग परसेद 0.28 से कम होकर 0.16 देखने को मिले 42.86 परतीसद की कमी अर्निंग परसेद कर एच अर्ट फाइनेंचल य यह प्रूटर की कमी अग्रेंग कानिक पर विए उसमें आपको कोई भी तेजी कमी देखने को नहीं मिली है और नहीं है यहां पर अपो दिखने को मिला है और पूलीक है वह आपको इक्वली की होल्डिंग के कर बात करें तो 26.21 की holding आप पबली की आपको देखने को नहीं हो नहीं हो फूटर की अगर बात करें तो अगर यहां से बहुंस बहुत मारती हुए आपको नेट पोफिट के अंदर देखने को मिलेगी तो आपको इसी स्टोक की पराइज में